Friends, welcome to Shweta wonder recipe. तो आज हम बनाने जा रहे हैं fish curry. आप इस रेसिपी से ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए देखते हैं इसमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। मैंने यहाँ पे लिया है 500 ग्राम रोहू फ़िश। आप किसी भी फ़िश का यूज़ कर सकते हैं, रोहू, कतला या जो भी आपको पसंद है वो फ़िश आप यूज़ कर सकते हैं। तो अब चलिए देखते हैं इसमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। मैंने इसमें 1 चम्मच, 1.5 चम्मच मैंने इसमें हल्दी लिया है, 2 छोटी चम्मच मैंने काली मिर्च पाउडर लिया है, 1 छोटा स्पून मैंने इसमें ज़ीरा पाउडर लिया है, 1 छोटा चम्मच भर के मैंने धनिया पाउडर लिया है और 2 छोटा चम्मच भर के मैं कश्मीरी लाल मिर्च लूँगी। इससे दोस्तों कलर बहुत अच्छा आता है और आपको अगर पसंद ना हो तो आप नहीं डालें, कोई बात नहीं, पर मुझे पसंद है, मैं इसलिए डालती हूँ। अब इसमें मैं 1 चम्मच के करीब नमक डालूँगी। आप अपने फ़िश के अकॉर्डिंग डालें, स्वादानुसार नमक डालें आप। अब मैं भर के इसमें 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालूँगी। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको हाथों की सहायता से कंफर्टेबल है तो उससे करें या स्पून से करें, जिससे करें। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए, इसे मैंने अपने हाथों की सहायता से मिक्स कर लिया है। फ़िश को ध्यान रखें कि बहुत ही हल्के हाथों से मसाले लगाएं, वरना फ़िश टूट जाएगी। इसलिए इसे बहुत ही हल्के हाथों से हम मसालों को लगाएंगे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई को हम थोड़ा गर्म होने देंगे, फिर इसमें हम सरसों तेल डालेंगे। मछली में हमेशा सरसों तेल ही जाता है, तो हम सरसों तेल में ही बनाएंगे। अब हम इसमें सरसों तेल डालेंगे। एक बार ध्यान रखेंगे दोस्तों कि सरसों के तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो फिर हम गैस का फ्लेम कम कर देंगे। तो देखिए, यहाँ तेल गर्म हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम थोड़ा कम कर देंगे और ध्यान रखें दोस्तों कि हमें फ़िश बहुत ही धीरे से डालना है, क्योंकि आपको तेल की छींटे पड़ सकते हैं। तो हमें बहुत ही हल्के से तेल के अंदर इसे छोड़ना है ताकि हमें तेल का छींटा ना लगे। तो देखिए, हमने इसमें फ़िश डाल दिया है। अब इसे हम कम से कम 2 मिनट तक पलटेंगे नहीं, जब तक ये नीचे से थोड़ा सा क्रिस्पी ना हो जाए हम इसे नहीं पलटेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर हम उलट पलट करेंगे तो हमारा फ़िश टूट जाएगा। तो हमें बहुत ही हल्के हाथों से इसे पलटना है जब थोड़ा नीचे से वो क्रंची हो जाए। तो अब मैं आपको इसे पलट कर दिखाऊंगी। तो देखिए दोस्तों, मैं इसे अब पलट रही हूँ। हमारा एक साइड से फिश पक चुका है अब हम इसे दूसरे साइड से पकाएंगे। बहुत ही आराम से, बहुत ही हल्के से इसको पलटें। जो हमारी फ़िश बहुत ही फ्रेश है, उसे बहुत ज़्यादा ज़ोर से करेंगे तो वो टूट सकता है। बस अब एक साइड से और पकाएंगे। तो देखिए हमारा दोनों साइड फिश पककर तैयार है। अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे। तो देखिए हमारी सारी फ़िश फ्राई हो गई है। अब हम चलेंगे ग्रेवी की तरफ। अब मैं आपको बताती हूँ ग्रेवी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। अब हम दोबारा से इसी कढ़ाई में थोड़ा तेल और डालेंगे और तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। हमारा तेल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी हाफ टी स्पून मेथी दाना। अगर आपके पास मेथी दाना नहीं है तो आप जीरा भी डाल सकते हैं, खरा जीरा डाल सकते हैं। अब इसमें जाएगा सरसों और टमाटर का पेस्ट। मैंने 2 स्पून सरसों लिया है, 2 बड़े स्पून मैंने सरसों लिया है और मैं इसमें पीले वाले सरसों का इस्तेमाल की हूँ। तो देखिए इसमें मैंने सरसों तेल डाला, उसी कढ़ाई में मैंने सरसों तेल डाला और उसमें मैंने हाफ टी स्पून मेथी का दाना डाला। अगर मेथी दाना नहीं है आपके पास तो आप साबुत ज़ीरा भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें सरसों का पेस्ट, सरसों जो पीली सरसों आती है, मैं पीला सरसों ही डालती हूँ इसमें। वैसे आप इसमें काले सरसों भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने पीला सरसों ही डाला है। पीला सरसों और 2 टमाटर मैंने एक साथ दोनों का पेस्ट बनाया है और वो पेस्ट को अभी मैं फ्राई करूँगी। जब ये पेस्ट हमारा फ्राई हो जाएगा तो फिर हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मैं बताऊंगी फिर इसमें मसाले क्या क्या जाते हैं। इसे बीच बीच में चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे से चिपकेगा, इसलिए हमें इसे बीच बीच में चलाते रहना है। वैसे आप इस फ्राइड फिश को एज अ स्टार्टर भी यूज़ कर सकते हो, हमें तो फ्राइड भी बहुत अच्छा लगता है। और अगर आपको फ्राइड फिश को और ज़्यादा क्रिस्पी करना है तो आप जब मसाला लगाते हो उसमें, जब उसे मैरिनेट करते हो तो आपको उसमें ऊपर से सूखा बेसन डाल देना है। उसके बाद आप उसको अच्छे से मिक्स करके 5 मिनट आप छोड़ दोगे, उसके बाद आप उसको फ्राई करो, फिर देखो वो काफ़ी क्रिस्पी बनेगी। और ऊपर से आप लेमन डालकर एज ए स्टार्टर यूज़ करो तो आप ऐसे भी खा सकते हो। तो देखिए दोस्तों हमारा मसाला लगभग भुन चुका है।
थोड़ा और भुनने के बाद मैं इसमें मसालों को डालूंगी। तो चलिए दोस्तों, हमारा सरसों अब भुन गया है। अब हम इसमें सारे मसाले डालेंगे। तो आइए देखते हैं हम इसमें किस किस मसालों की ज़रूरत है। मैं इसमें 2 स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डालूंगी। 2 छोटा स्पून मैंने धनिया डाला है, आप मेरे स्पून का साइज़ देख सकते हो। 1 स्पून भर के मैंने हल्दी डाला है। 1 स्पून मैंने काली मिर्च पाउडर डाली है। 1.5 स्पून मैंने डाला। मैं अपने मछली के क्वांटिटी के हिसाब से डाल रही हूँ, आप अपने फ़िश के क्वांटिटी से डालें, जितनी आपकी फ़िश है उतने मसाले डालें आप। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाला, इससे कलर बहुत अच्छी आती है, तो दिखने में बहुत ही खूबसूरत दिखता है। तो अब हम इसमें थोड़ा पानी डालकर हम अपने मसालों को भून लेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके बहुत ही मीडियम फ्लेम पे, बहुत हाई फ्लेम पे नहीं हमें भूनना है क्योंकि मसाले फिर जल जाएंगे तो स्वाद अच्छी नहीं आएगी। तो हमें इसे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे मसालों को भूनना है और मसाले भूनने के बाद मैं फिर ग्रेवी की तैयारी करूँगी। फिर हम इसमें ग्रेवी लगाएंगे। जब मसाले भून जाएंगे फिर हम इसमें ग्रेवी लगाएंगे। तो देखिए लगभग हमारा मसाला भून गया है। बस 5 मिनट और हम इसे भूनेंगे ताकि मसालों में अच्छी खुशबू आ जाए और इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर मसाले अच्छे से आप भूनते हैं तो इसमें फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है, खाने में स्वाद लगता है। इसलिए मसालों को हमें अच्छे से भूनना है। इसमें मैंने टमाटर पहले ही पीस लिया था, सरसों के साथ ही मैंने टमाटर को पीसा है, तो इसलिए हमें ऊपर से टमाटर डालने की ज़रूरत नहीं है। सरसों और टमाटर हमने साथ में ही भून लिया। देखिए हमारी फ़िश की मसाले भूनकर तैयार हैं। अब हम इसमें ग्रेवी लगाएंगे। इसके लिए हम इसमें पानी डालेंगे। पानी बस आप अपने अकॉर्डिंग डालें, जितना गाढ़ा आपको चाहिए, जितना पतला चाहिए वो आप अपने फ़िश के हिसाब से देख लें। मैं अपने फ़िश के हिसाब से थोड़ा और पानी मुझे चाहिए।
तो देखिए दोस्तों, ये अभी बहुत गाढ़ा है, इसमें हम थोड़ा पानी और मिक्स करें क्योंकि फ़िश की गड़ी बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब ये ठंडा होगा तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो इस वक्त हम इसे थोड़ा पतला ही रखेंगे। तो ये देखिए हमारा fish curry अभी लग गया है पानी। हाँ, ये कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी है। आप इतने पे ही रखो और इसमें एक उबाल लाने देंगे। अभी इसे हम कवर कर देंगे और एक उबाल आने देंगे। तो देखिए हमारे fish curry में उबाल आ गया है। अब हम इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट डालेंगे, नमक। आप नमक स्वादानुसार डालें, जितनी आपकी ग्रेवी की क्वांटिटी है। मैंने यहाँ पे 1 स्पून भर के डाला है। अब हम इसमें फ़िश डालेंगे। हमने जितने फ़िश फ्राई किए थे हम उसे डालेंगे। ये देखिए हमने इसमें सारे फ़िश को डाल दिया है। अब हम इसे 5 मिनट तक कवर करके रखेंगे। अब इसमें हम बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है दोस्तों, तो आप इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। और हमारे कश्मीरी लाल मिर्च से तो बहुत ही टेम्पटिंग दिख रहा है। अगर आप लाल मिर्च नहीं खाते हैं तो आप हरी मिर्च डालें या सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। आप पाउडर नहीं डालते हैं तो फिर आप सूखी लाल मिर्च डाल सकते हैं। जब हमने मेथी दाना डाला था उस वक्त भी आप खड़ी लाल मिर्च का यूज़ कर सकते हैं अगर आप लाल पाउडर नहीं खाते तो। अब हम इसे सिर्फ 5 मिनट के लिए कवर कर देंगे और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए हमारी फ़िश बनकर तैयार है। कितनी लाजवाब दिख रही है दोस्तों। आप इस रेसिपी से एक बार ट्राई करें, आपको बहुत अच्छा लगेगा खाने में। और कलर तो बहुत ही खूबसूरत आया है। तो अब मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ।
तो ये देखिए दोस्तों, हमारी प्लेटिंग हो गई है, हमारी fish curry और राइस बनकर तैयार है। तो आप भी जाएं, बनाएं, खाएं और हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और आप मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Okay, bye bye, thank you. और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर दबाएं, इससे हमारी रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। So bye bye, take care.